Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi. तो आज मैं आपको डिस्कस करने वाला हूँ SSC CGL का, याद रखिएगा सिक्स दिसंबर का जो पेपर हुआ उसका एनालिसिस को हम डिस्कस करेंगे। ओके, तो किस तरह क्वेश्चंस आ रहे हैं उनको देख लेते हैं। देखिए, आपने प्रीवियस लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो प्रीवियस लेक्चर जरूर देख लें, प्लेलिस्ट को जरूर चेक करें, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है, वहाँ पर आपको प्रीवियस लेक्चर्स भी मिल जाएंगे। ओके, और ये समझ में आएगा क्वेश्चन किस तरह फ्रेम किए जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्वेश्चन किस तरह के आए हैं। सबसे पहले अगर देखा हिस्ट्री पोर्शन से अगर मैं देखूं क्वेश्चन किस तरह आ रहे हैं, सबसे पहला क्वेश्चन है स्लोगन ऑफ do और डाई किसने दिया। बहुत इजी क्वेश्चन है, I think सब बता सकते हैं। क्विट इंडिया मूवमेंट में 1942 में ये स्लोगन महात्मा गांधी जी ने दिया था। ओके, तो पहला क्वेश्चन तो ये है जो कि ईजी क्वेश्चन है। सेकंड देखिए, मैं जिस तरह आपको बार बार बता रहा हूँ फोक डांसेज इंपॉर्टेंट है, हर स्टेट के फोक डांसेस पूछे जा रहे हैं, तो एक बार जरूर गो थ्रू करके जाइए। फोक डांसेस ऑफ गुजरात पूछा गया है, ठीक है, इसमें ऑप्शंस में दिए हुए थे, तो याद रखिए गरबा आप सबको पता है, डांडिया पता है, है ना, और तिप्पणी। ओके, तो ये तीन जो मैंने फेमस फोक डांसेस बता दिए हैं, ऑप्शंस में आ रहे हैं, क्वेश्चन डिफिकल्ट हो जाता है ऐसे में, इसलिए जरूर गो थ्रू करिए। ओके, नेक्स्ट एक हिस्ट्री में स्टैटिक क्वेश्चन है, कुछ पर्सनालिटी से पूछ लेते हैं कि ये किस इंस्ट्रूमेंट से रिलेटेड है, याद रखिए, या किस चीज़ से रिलेटेड है। जैसे कि रमन्ना बालचंद्रन के बारे में पूछा गया है कि ये किससे रिलेटेड है, तो एक वीणा प्लेयर है, याद रखिएगा वीणा के प्लेयर हैं, तो आर्ट एंड कल्चर में कवर किया जा सकता है, तो इसको भी आपको याद रखना है। अब आप लोग सोचोगे क्वेश्चन आ कैसे रहे हैं, कहाँ से पढ़ें, तो उसके लिए आप हमारे Application को डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पर आपको क्लासेस मिल जाएंगी। अगर आप नोट्स चाहते हैं तो आप Handwritten Notes भी हमारे ऑर्डर कर सकते हैं। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। एक क्वेश्चन चोला पीरियड से पूछा गया है कि चोला पीरियड के टाइम पर ट्रेडर्स को हम किस नाम से जानते थे। तो ये थोड़ा सा टिपिकल बट इजी क्वेश्चन है, ऑप्शंस के थ्रू इजी था, इसका आंसर जो था that is Nagaram. Remember, so Nagaram हम ट्रेडर्स को चोला पीरियड में उसके नाम से जानते हैं। चोला पीरियड हमेशा एंशिएंट इंडिया में अगर हम पढ़ें तो चोला एम्पायर एक इंपॉर्टेंट एम्पायर होता है, उसको जरूर गो थ्रू करिए एग्जाम से पहले। नेक्स्ट, जिस तरह मैं बता रहा हूँ बार बार क्लासिकल डांस, मैंने पिछली शिफ्ट में भी बताया था आपको कि क्लासिकल डांस is important है, एट क्लासिकल डांस है। डायरेक्टली पूछा गया है सतारिया जो डांस है वो किस स्टेट से बिलोंग करता है, मैंने बताया भी था आपको कि पूछा जाएगा, लास्ट शिफ्ट में ही बताया था। तो आंसर है असम, जो क्लासिकल डांस है आपको पता होगा, असम में एक फेमस फोक डांस भी है बिहू, ये इंपॉर्टेंट डांसेस हैं, जरूर गो थ्रू करिएगा। देखिए क्वेश्चन रिपीट हो गया भरतनाट्यम वाला जो मैंने आपको बताया था। रुक्मणी देवी किस डांस, किस क्लासिकल डांस से एसोसिएटेड है, आंसर रुक्मणी देवी, याद रखिएगा। भरतनाट्यम की बात करते हैं तमिलनाडु से बिलोंग करता है। मैंने प्रीवियस ही क्लास में बताया था ये क्वेश्चन इस तरह आ सकता है, तो देखिए कुछ क्वेश्चन रिपीट भी होते हैं, इसलिए सीरीज को एंड तक जरूर देखिएगा, हो सकता है अगली शिफ्ट में आपके लिए बेनिफिशियल हो। नेक्स्ट उड़ीसा के अगेन डांस फॉर्म पूछ लिए, ओडिसी आपको पता है ये क्लासिकल डांस है जो कि उड़ीसा का फेमस है, और इसको कौन सी पर्सनालिटी परफॉर्म करती है ये भी मैंने बताया था आपको, जैसे that is mall, that is Mohapatra के बारे में मैंने बताया था जो कि इंपॉर्टेंट है, बिलोंग करती है ओडिसी डांस से। ओके, गीता महलिक है, रिमेंबर, किरण सेगल है, सोनल मानसिंह है, तो ये सब ओडिसी डांस से बिलोंग करते हैं। तो कभी कभी ऑफकोर्स ये क्वेश्चन जिस तरह पूछा जा रहा है कि पर्सनालिटी का नाम दे रहे हैं, पूछ रहे हैं किस डांस से एसोसिएटेड है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। मैंने प्रीवियस लेक्चर में भी आपको बताया था, वापस रिपीट हुआ है इस शिफ्ट में क्वेश्चन। ओके, और फोक डांसेस उड़ीसा के भी देख लो जब आप देख ही रहे हो, तो याद रखिए इसमें दलखाई जो डांस है वो बहुत इंपॉर्टेंट डांस है जो उड़ीसा से बिलोंग करता है, ये क्वेश्चन भी पूछा जा रहा है। तो एक बार ज़रूर जो डांसेज हैं, एक बार इसका पीडीएफ मेरे टेलीग्राम ग्रुप में मैं प्रोवाइड कर दूंगा, फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप वहाँ पर इसके पीडीएफ आप देख सकते हो। ओके, तो एक बार ज़रूर फोक डांसेस गो थ्रू करिए क्योंकि एग्जाम में आएगा। जैसे देखिए ये सीधा सा पूछे बैसाखी फेस्टिवल, बैसाखी फेस्टिवल आपने अगर पढ़ा होगा मॉडर्न हिस्ट्री तो उस टाइम पर आपने जलियांवाला बाग मैस्कर के बारे में पढ़ा होगा। तो बैसाखी फेस्टिवल इंपॉर्टेंट होता है, अप्रैल के टाइम पर आता है। तो पूछा किस मंथ में सेलिब्रेट किया था, तो अप्रैल है, क्योंकि जलियांवाला बाग इंसिडेंट भी आपको पता होगा थर्टीन अप्रैल नाइनटीन नाइनटीन में ही हुआ था, तो वहाँ से आप अप्रॉक्सीमेशन लगा सकते हैं। अगला पूछा गया जो अहमदनगर है इसको मुगल एम्पायर ने कब एनेक्स किया था, नॉट डायरेक्टली ईयर पूछ लिया है और किसने एनेक्स किया था तो ये भी पता होना चाहिए। तो शाहजहां ने 1637 में एनेक्स किया था, तो ईयर यहाँ पर इंपॉर्टेंट हो जाता है, हिस्ट्री में ईयर्स पूछे जाते हैं इसलिए गो थ्रू करना जरूरी हो सकता है, अगले शिफ्ट में क्वेश्चन पूछ लिया जाए। Okay, first battle of Tarain 1191 AD, दो बैटल हुए हैं, first battle of Tarain, second battle of Tarain, बहुत इंपॉर्टेंट बैटल्स है। याद रखिए मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में है, तो ये दोनों बैटल हिस्ट्री में आपको आई थिंक बैटल्स पढ़ना इंपॉर्टेंट है, तो बैटल्स एक बार जरूर गो थ्रू करके जाइए, ठीक है। अगला इजी क्वेश्चन है, हड़प्पा वेपन्स किससे मिलके बने थे, तो स्टोन के भी थे, कॉपर के भी थे, ब्रॉन्ज के भी थे, तो all of the above could be the answer. तो Harappan weapons are made up of, this is also the question. Okay, मैंने आपको बताया था कांग्रेस के प्रेसिडेंट है उस पर क्वेश्चन फ्रेम किया जाएगा, लास्ट शिफ्ट में बताया था, और देखिए सिक्स दिसंबर की शिफ्ट में क्वेश्चन आ भी गया। पूछा है सरोजिनी नायडू जो प्रेसिडेंट बनी थी इंडियन नेशनल कांग्रेस की, जो पहली इंडियन वुमेन प्रेसिडेंट बनी थी कांग्रेस की 1925 में, सेशन हुआ था कानपुर में, तो सीधा पूछ लिया कौन से सेशन बनी थी, कानपुर सेशन में। इसलिए एक बार मैं बता रहा हूँ आईएनसी के प्रेसिडेंट गो थ्रू जरूर करिए, जैसे कि फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट आईएनसी कब बनी, एनी बेसेंट 1917 में कोलकाता सेशन। पहला प्रेसिडेंट आईएनसी का डब्ल्यू सी बैनर्जी 1885 सेशन हुआ था बॉम्बे में। फर्स्ट मुस्लिम प्रेसिडेंट बदरुद्दीन तैयबजी, याद रखिएगा 1887 मद्रास में सेशन हुआ था। और पहला ब्रिटिश प्रेसिडेंट, याद रखिए मतलब इंडियन नहीं था, ब्रिटिश प्रेसिडेंट कौन बने थे, जॉर्ज यूले 1888, रिमेंबर इलाहाबाद में, आज की डेट इसको प्रयागराज के नाम से जानते हैं। तो ये प्रेसिडेंट हो सकता है अगले सेशन में आपसे पूछे जाए, इसलिए जरूर गो थ्रू करें। ओके, नेक्स्ट अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट सेक्शन में, पॉलिटी से क्वेश्चन किस तरह फ्रेम किए जा रहे हैं। रिपीटेड क्वेश्चन आ गया, राइट टू एजुकेशन किस आर्टिकल के अंदर है। आर्टिकल्स हमेशा इंपॉर्टेंट पार्ट रहे हैं एग्जाम्स के, तो आंसर था आर्टिकल नंबर 21 है, जो आपको पता होगा अमेंडमेंट के थ्रू ऐड किया गया था। 86 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 2002 के थ्रू ये आर्टिकल ऐड किया गया, रिमेंबर, जहां फ्री और कंपलसरी एजुकेशन प्रोवाइड की जाती है सिक्स टू फोर्टीन ईयर्स के बच्चों को, रिमेंबर। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये ऐड किया गया है। Okay, next, executive power of the union is vested with, directly question था, प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर से ऑप्शन थे, आंसर है प्रेसिडेंट। पॉलिटी पढ़ी होगी तो आपको ये सीधा क्वेश्चन बन जाएगा। अब कुछ लोग सोच होंगे सर पॉलिटी से बड़े क्वेश्चंस हम देख रहे हैं कि पॉलिटी से बहुत क्वेश्चन आए, इसके लिए कहाँ से स्टडीज करें। तो मैं आपको बता दूं मेरी एक Handwritten Notes पॉलिटी की स्पेशली बुकलेट आ गई, आप देख सकते हैं पूरे Handwritten Notes हैं, तो आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं। उसके लिए आप ये हार्ड कॉपी के फॉर्म में रहेगी, याद रखिए Handwritten Notes हैं, बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से। तो आप एक बार कांटेक्ट करिए हमको, कॉन्टैक्ट नंबर नीचे मेंशन किया हुआ है, और ये आपके घर तक थ्रू कोरियर ये बुकलेट पहुंच जाएगी और एग्जाम के लिए आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी। सिर्फ हंड्रेड पेजेस की, इसमें सारी पॉलिटी अपडेटेड अवेलेबल है जो कि Handwritten है, ठीक है। तो आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं पॉलिटी का अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया। पूछा गया नीति आयोग का सीईओ कौन है, ठीक है। तो नीति आयोग की बात करें तो आपको पता होगा National Institution for Transforming India, मैंने ऑलरेडी बता रखा था पिछली शिफ्ट में ही ये क्वेश्चन आएगा। और आपको पता होगा इन्होंने अमिताभ कांत को रिप्लेस किया है, नाम है परमेश्वरन अय्यर, रिमेंबर। तो नए नीति आयोग के सीईओ हो, ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्सपेक्टिव से। ओके, नीति आयोग फर्स्ट जनवरी 2015 में बनी थी। ये एक non executive sorry non constitutional non statutory body है, याद रखना आपको, ठीक है। हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है, मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग के अंदर आती है, रिमेंबर। और चेयरमैन नरेंद्र मोदी और इसके सी, याद रखिए इसके वाइस चेयरमैन क्वेश्चन आ सकता है, तो सुमन बेरी जो अभी रिसेंटली अपॉइंट हुए हैं, तो हो सकता है अगली शिफ्ट में क्वेश्चन पूछ लिया जाए, ओके, तो इसको जरूर गो थ्रू करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा है मैंने आपको बताया सीएम पूछे जा रहे हैं, ठीक है, सीएम्स बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो पुदुचेरी के सीएम पूछे गए हैं, तो एन रंगास्वामी करेक्ट आंसर था, इसलिए सीएम एक बार जरूर गो थ्रू कर लो, गवर्नर और सीएम, जैसे मैंने लिख भी दिया कुछ कुछ सीएम के नाम, आंध्र प्रदेश जगमोहन रेड्डी, अरुणाचल प्रदेश पेमा खांडू, असम हेमंत बिश्व शर्मा, रिमेंबर बिहार नीतीश कुमार, छत्तीसगढ़ भूपेश बघेल, गोवा प्रमोद सावंत, गुजरात भूपेंद्र पटेल। तो और हिमाचल का, हिमाचल के सीएम जो है वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, वो भी न्यूज़ में चल रहे हैं, ओके, क्योंकि क्वेश्चन आ सकते हैं जो सीएम अभी न्यूज़ में है उससे क्वेश्चन फ्रेम किए जा सकते हैं, ओके। तो कमेंट बॉक्स जरूर बताइए हिमाचल के सीएम अभी कौन है। आर्टिकल 360 देखिए लास्ट एक शिफ्ट में पूछ लिया, आर्टिकल 352 किससे रिलेटेड है, आंसर था नेशनल इमरजेंसी। अब मैंने वहीं पर बता दिया 360 पूछ सकता है, आंसर था फाइनेंशियल इमरजेंसी। तीनों आर्टिकल आपको पता होना चाहिए, नेशनल इमरजेंसी, प्रेसिडेंट रूल और फाइनेंशियल इमरजेंसी। क्वेश्चन फ्रेम वही किया, देखा रिपीट हुआ। प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू से बहुत क्वेश्चन आ रहे हैं, जैसे पूछ लिया ये इजी क्वेश्चन था कि फिफ्टीन प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कौन इलेक्ट हुए, तो ऑफकोर्स द्रौपदी मुर्मू इलेक्ट हुए, आपको बताओ फिफ्टीन प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है, जो फर्स्ट ट्राइबल और सेकंड वुमेन प्रेसिडेंट है आफ्टर प्रतिभा पाटिल, को पहली वुमेन प्रेसिडेंट प्रतिभा पाटिल थी, ओके। रामनाथ कोविंद को इन्होंने रिप्लेस किया है, रिमेंबर ये गवर्नर रही है झारखंड की, नाइन्थ गवर्नर थी झारखंड की, और 1958 में बॉर्न हुई है, मतलब ये पहली प्रेसिडेंट बनी है जो कि याद रखिएगा जो कि बॉर्न आफ्टर इंडिपेंडेंस, मतलब आज़ादी के बाद जिनका जन्म हुआ है वो पहली प्रेसिडेंट ऐसी बनी है। और उड़ीसा से बिलोंग करती हैं तो इंपॉर्टेंट है, ट्राइबल से बिलोंग करती है तो क्वेश्चन ही पूछा जाता है किस ट्राइब से बिलोंग करती है, तो आंसर है याद रखिए संथल ट्राइब से बिलोंग करती हैं, जो कि इंडिया में देखा जाए तो थर्ड लार्जेस्ट ट्राइब है, तो संथल ट्राइब से बिलोंग करती है, ये भी क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। प्लस प्रेसिडेंट के रिगार्डिंग मैं बोल रहा हूँ, बार बार क्वेश्चन पूछ रहे हैं, इसलिए प्रेसिडेंट को गो थ्रू जरूर कर लेना। टर्म फाइव ईयर्स है, मिनिमम एज थर्टी फाइव ईयर्स प्रेसिडेंट अगर आपको बनना है। आर्टिकल फिफ्टी टू में प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के बारे में मेंशन है। एग्जीक्यूटिव पावर यूनियन का वो प्रेसिडेंट के हाथ में आर्टिकल नंबर 53 में मेंशन है।
इलेक्शन 54 में मेंशन है, टर्म जो मैंने बताया 5 इयर्स, ये 56 आर्टिकल मेंशन है, और 60 जो है ओथ ऑफ द प्रेसिडेंट, ये आर्टिकल 60 में है, याद रखिए, जहां पर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया या सीनियर मोस्ट जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट प्रेसिडेंट को ओथ दिलाता है। आर्टिकल नंबर 61 भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, इंपीचमेंट ऑफ द प्रेसिडेंट, जिसे प्रेसिडेंट को हटा सकते हैं, तो वो भी इंपॉर्टेंट है। तो प्रेसिडेंट न्यूज में चल रहा है, इसलिए जरूर गो थ्रू करिए। ओके, नेक्स्ट डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लिया गया है, सीवीसी जो कि एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, उसके नए सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर बने हैं, वो कौन अपॉइंट हुए हैं? आंसर इसका सुरेश एन पटेल है, ठीक है। ये तो रिसेंट अपॉइंटमेंट्स में से क्वेश्चन आ जाता है, बट सीवीसी के बारे में भी आपको पता होना चाहिए कि एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, करप्शन के लिए वर्क करती है, जहाँ करप्शन होता है उसको एड्रेस करती है, और ये 1964 में स्टैब्लिश की गई थी। और जो कमेटी थी जिसने रिकमेंडेशन दिया था इस बॉडी को स्टैब्लिश होने के लिए, याद रखिएगा संथानम कमेटी थी, इंपॉर्टेंट है। ये अपनी रिपोर्ट जो कमेटी है, याद रखिए, सॉरी ये जो कमीशन बनी, ये अपनी रिपोर्ट प्रेसिडेंट को सबमिट करती है। सेंट्रल विजिलेंस कमीशन की अगर बात करें तो उसको अपॉइंट तो प्रेसिडेंट करता है, बट प्रेसिडेंट तीन मेंबर की कमेटी से पूछ के इसको अपॉइंट करता है। वो तीन मेंबर्स की कमेटी होती है, prime minister, minister of home affairs और लीडर ऑफ अपोजिशन, याद रखिए लोकसभा के। ये तीनों मिलकर डिसाइड करते हैं, वो बताते हैं प्रेसिडेंट को, प्रेसिडेंट उनको अपॉइंट कर देता है, रिमेंबर। और टर्म जो है इसका सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर का, याद रखिए 4 ईयर का होता है। तो क्वेश्चन पूछा सकता हो सकता है अगली शिफ्ट में ये पूछ ले, इसे मैं थोड़ी डिटेल में आपको बता दिया है। एंड नेक्स्ट आर्टिकल 90 में पूछा गया कितने, आ, कितनी फ्रीडम राइट्स मेंशन है। बहुत आसान है, 6 मेंशन आपको पता होगा, मैंने ऑलरेडी पढ़ाई हुई है पॉलिटिकल लेक्चर्स में। अगर आपको नहीं लेक्चर्स आपको नहीं देखना तो आप नोट्स भी ऑर्डर कर सकते हैं। याद रखिए Handwritten Notes हैं, प्रॉपर आप देख सकते हैं, प्रॉपर हर चीज़ ग्राफिकल डायग्रामेटिकल फॉर्म में बनाई गई है, तो इसको आप ऑर्डर कर लीजिए, या इसको आप पढ़ लेंगे तो पॉलिटी के सारे क्वेश्चन आपको बन जाएंगे। ओके, तो 6 राइट्स हैं, speech, speech and expression, assemble, association, movement, residence और प्रोफेशन। ये मैं ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ फंडामेंटल राइट्स में, तो ये क्वेश्चन इससे पूछा गया है, ठीक है। नेक्स्ट साइंस सेक्शन में सेगमेंट में आते हैं। साइंस में जिस तरह फॉर्मूलेज बार बार पूछ रहा है, फिर से फॉर्मूला पूछ लिया है, कॉस्टिक सोडा का फॉर्मूला क्या है, NaOH। देखिए मैंने कुछ फॉर्मूले यहाँ पर मेंशन कर दिए हैं, आपको पीडीएफ मेरे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी, क्योंकि फॉर्मूले बार बार पूछ रहा है, ठीक है। जैसे milk of magnesia MgOH2, remember slaked lime CaOH2, caustic soda पूछा गया NaOH, baking soda sodium bicarbonate, quick lime CaO, remember, ठीक है, caustic potash KOH, washing soda Na2CO3, plaster of Paris पूछ रहा है, विनेगर पूछ रहा है, रिमेंबर क्लोरोफॉर्म पूछ रहा है। तो ये सब फॉर्मूले बार बार पूछ रहा है, इसलिए एक बार जरूर गो थ्रू करके जाएं तो हो सकता है आपको क्वेश्चन डायरेक्टली बन जाए, ठीक है। नेक्स्ट पीएच वैल्यू पे क्वेश्चन पूछा गया है। पीएच वैल्यू आपको पता होगा 7 पीएच वैल्यू तो न्यूट्रल होता है, 6 7 से कम है तो एसिडिक, 7 से ऊपर है तो बेसिक, ये तो आपको पता होगा। तो यहाँ पर पूछा मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का पीएच कितना है, 10.5, फॉर्मूला है MgOH2, रिमेंबर. अगर मैं एक एसिडिक पीएच का एग्जांपल दूं तो देखिए मिल्क है 6.6, अगर आप एक न्यूट्रल पीएच के आते हैं तो प्योर वाटर 7 का है, और ब्लड अगर देखें थोड़ा बेसिक है 7.4। ओके, तो मैंने कुछ एग्जांपल्स आपको दे दी कि पीएच पूछ रहा है।
साइंस में क्वेश्चन सीधा सा पूछा है कि slope of speed time graph, आपने पता होगा स्पीड टाइम ग्राफ के स्लोप को हम कहते हैं एक्सेलरेशन, बड़ा इंपॉर्टेंट है, मीटर पर सेकंड स्क्वायर इसकी यूनिट होती है, तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। अब स्पोर्ट्स, स्टैटिक और करंट के क्वेश्चन देख लेते हैं, क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं करंट, स्पोर्ट्स है, स्टैटिक पार्ट से। जैसे स्पोर्ट्स से पूछ लिया है, इस बार पूछ लिया है क्रिकेट स्टंप। अब सर स्पोर्ट्स में क्रिकेट पे आ गया, लास्ट टाइम आप देखा वॉलीबॉल से क्वेश्चन था, क्रिकेट स्टंप की लेंथ कितनी होती है स्टंप की, तो आंसर था 28 इंच, याद रखिएगा। तो जो स्पोर्ट्स खेलते होंगे, क्रिकेट देखते हो, उनको आइडिया होगा, नहीं देखते कोई बात नहीं, अब याद रखिएगा। समर यूथ ओलंपिक्स 2010 में जो हुआ, पूछा गया कहाँ पर हेल्ड हुआ, ये थोड़ा सा ओल्ड क्वेश्चन हो गया, बट स्टिल देखिए क्वेश्चन इस तरह भी आ जाते हैं जो स्टैटिक में होता है, आंसर सिंगापुर था। ओके, नेक्स्ट अभी रिसेंटली करंट में आपको पता होगा सीएसआईआर की नई वुमेन चीफ अपॉइंट हुई है, तो पहली वुमेन चीफ बनी है, बड़ा इंपॉर्टेंट बैरियर तोड़ा इन्होंने, आज तक नहीं बनी थी कोई भी वुमेन, तो उसका नाम पूछ लिया गया है, इंपॉर्टेंट था, मैंने करंट अफेयर्स में कराया हुआ है, ठीक है। आंसर था नाला तंबी कलासेल्वी, रिमेंबर, तो ये इसका करेक्ट आंसर है। ऑप्शन देख के भी आप आंसर लगा सकते हैं। चेयरमैन ऑफ डीआरडीओ फिर से रिपीट किया है, समीर के कमत, मैं बार बार बोल रहा हूँ क्वेश्चन देखिए रिपीट हो रहे हैं, इसलिए इस लेक्चर को एंड तक देखना बहुत जरूरी है, ठीक है। एशियन गेम्स हुए, आपको पता होगा, सॉरी एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप हुई, रिमेंबर, ठीक है। इसमें पूछ लिया गया है कि इंडिया ने कितने मेडल जीते, तो ये एक टिपिकल क्वेश्चन हो जाता है, क्योंकि पहले आपको ये मैंने स्पोर्ट्स में क्वेश्चन कराया हुआ है, ठीक है। इंडिया ने टोटल 17 मेडल जीते हैं और ये हुआ था मंगोलिया में, ठीक है, उलन बटार मंगोलिया में ये हुआ इवेंट, ठीक है। 17 मेडल्स इंडिया ने जीते, में से एक गोल्ड जीता, 5 सिल्वर और 11 ब्रॉन्ज जीते। इसमें जो गोल्ड जीता है रवि कुमार दहिया ने, वो बड़े फेमस हो जाते हैं क्योंकि याद है कि उन्होंने टोक्यो में भी सिल्वर जीता था, यहाँ पे गोल्ड जीतते हैं और पहले इंडियन रेसलर बन गए जिन्होंने 3 सक्सेसिव गोल्ड जीत लिए हैं, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है रवि कुमार दहिया, इनका नाम जरूर याद रखिएगा। और कितने मेडल्स इंडियन जीते हैं, दैट इज 17, ठीक है। तो ये एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। आईपीएल 2022 हुआ, इस पर भी क्वेश्चन फ्रेम किया गया आईपीएल 2022 पे। इसका आपको पता होगा इस बार का जो टाइटल स्पॉन्सर था वो टाटा था, तो इंपॉर्टेंट है, वीवो को रिप्लेस करके टाटा बना। होस्ट कंट्री इंडिया थी, फिफ्टींथ एडिशन ऑफ आईपीएल हुआ इस बार का। टोटल 10 टीमें थी, ओके, 2 नई टीम्स ऐड हुई थी और फाइनल नरेंद्र मोदी स्टेडियम में हुआ अहमदाबाद गुजरात में। चैंपियन गुजरात टाइटंस बनी जो पहली बार ही ऐड हुई थी और जीत गई वो title. Runner up Rajasthan Royals थे, player of the series Jos Buttler बने हैं और ऑरेंज कैप भी जॉस बटलर को मिली है, राजस्थान रॉयल्स के थे जिन्होंने ऑरेंज कैप मिली सबसे ज़्यादा रन बनाने के लिए। पर्पल कैप भी राजस्थान के ही प्लेयर को मिली है, युजवेंद्र चहल, 27 विकेट्स लिए उन्होंने, तो इसलिए उनको मिली है, ठीक है। तो ये आईपीएल से भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, पूछे जाएंगे ऑफकोर्स, क्योंकि करंट अफेयर्स में स्पोर्ट्स में न्यूज़ में रहता है, ठीक है। नेक्स्ट स्टैटिक पार्ट में national institute of remote sensing, ये क्वेश्चन आपके बहुत ज़्यादा स्टेट सर्विसेज में भी पूछा गया है, कहाँ पर लोकेटेड है, आंसर है देहरादून। देखिए देहरादून तो आ गया है, मेरा मानना है इनमें से अब अगले शिफ्ट में क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं। National agriculture research institute Delhi है, याद रखिएगा। National institute of petroleum Dehradun है। National cancer research institute Mumbai है। Central rice research institute Cuttack है। Sugar cane research institute Coimbatore, potato research institute Shimla और tobacco research institute Andhra Pradesh. तो हो सकता है आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाए। इसकी पीडीएफ में टेलीग्राम में मिल जाएगी, वहां से आप इसको एक बार गो थ्रू कर लीजिएगा।
करंट की बात करें तो अभी आपको पता होगा ग्रैमी अवार्ड्स दिए गए, सिक्सटी फोर्थ ग्रैमी अवार्ड दिए गए जो कि म्यूजिक में दिए जाते हैं, ठीक है। क्वेश्चन इसमें इसलिए भी है क्योंकि इंडियन विनर्स रहे हैं, वो याद होना चाहिए आपको। जो इंडियन विनर्स रहे, new age album Ricky Kej हैं, जो ऑलरेडी मैं क्वेश्चन बता चुका हूँ, आया था फॉर डिवाइन टाइड्स के लिए उनको मिला है, न्यू एज एल्बम के लिए रिमेंबर उनको ये मिला फॉर फॉर डिवाइन टाइड्स के लिए रिकी केज को मिला है ग्रैमी अवार्ड, ठीक है। और बेस्ट चिल्ड्रन एल्बम कैटेगरी में फाल्गुनी शाह को मिला है। तो दो इंडियन हैं जिनको अवार्ड मिला है, इसलिए इंपॉर्टेंट होता है। वैसे अगर अवार्ड विनर्स में जो क्वेश्चन आया इस बार पूछा गया एल्बम ऑफ द ईयर किससे मिला, तो वी आर जो है उसको एल्बम ऑफ द ईयर बना है। Song of the year leave the door open, ये इसको आ, मिला है। रिमेंबर ग्रैमी अवार्ड से क्वेश्चन पूछ रहे हैं इसलिए गो थ्रू जरूर करना, क्योंकि देखिए एक और ग्रैमी अवार्ड का अगर बैकवर्ड लिंकेज में बताऊं तो पहला इंडियन जिसने ग्रैमी अवार्ड जीता था उसका नाम था पंडित रविशंकर, और पहली वुमेन जिसने ग्रैमी अवार्ड जीता था म्यूजिक में जिनका नाम है तन्वी शाह। तो मैं ग्रैमी अवार्ड इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि देखिए दो तीन क्वेश्चन मैं शिफ्ट में देख रहा हूँ ग्रैमी अवार्ड से क्वेश्चन आ रहे हैं, तो गो थ्रू करना जरूरी हो जाता है, ठीक है। इजी क्वेश्चन ज्योग्राफी का है, या तो आप स्टैटिक पार्ट मान सकते हैं। मैकमोहन लाइन किन के बीच में है, तो इंडिया और चाइना के बीच में है। आपको पता होगा अरुणाचल प्रदेश में बॉर्डर ये लाइन जो है बनी हुई है इंडिया विद चाइना के साथ, ठीक है। नेक्स्ट स्कीम्स में क्वेश्चन देखे जाए तो देखिए निपुण स्कीम फिर से रिपीट कर गई है, तो इसलिए कहता हूं अगर आप सीरीज को देखेंगे तो अगली शिफ्ट में क्वेश्चन रिपीट कर सकता है डायरेक्टली। निपुण स्कीम और निपुण प्रोग्राम दोनों में डिफरेंस याद रखिएगा। निपुण स्कीम जो है कंस्ट्रक्शन ऑफ वर्कर्स के लिए है और इसको ministry of housing and urban affairs ने लॉन्च किया है, जबकि ये वाली निपुण प्रोग्राम जो है ये मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने लॉन्च किया है, ठीक है। तो दोनों में डिफरेंस याद रखना है, क्वेश्चन फ्रेम हो रहा है निपुण स्कीम और निपुण प्रोग्राम से कंफ्यूज करने के लिए। हर बार की तरह एक स्कीम स्टेट गवर्नमेंट की पूछते हैं, पूछ लिया गया शिशु साथी जो है ये स्कीम किस स्टेट ने लॉन्च की है। मैं बता दूं ये स्कीम चिल्ड्रन की हार्ट ट्रीटमेंट के लिए फंड्स प्रोवाइड करने के लिए, और ये स्कीम जो लॉन्च की है वेस्ट बंगाल की गवर्नमेंट ने लॉन्च की है, ठीक है। और एक और स्कीम पूछी गई नमस्ते, ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, पूछा गया है किस मिनिस्ट्री के अंदर ये स्कीम आती है। मैं आपको बता दूं स्कीम है क्या, फुल फॉर्म देखिए national action for mechanise sanitisation ecosystem, ये फुल फॉर्म है स्कीम का। मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस ने स्कीम को लॉन्च किया है। इसका एम अगर मैं आपको बताऊं तो आपको पता होगा जब साफ सफाई करते हैं तो उस टाइम पे बहुत से वर्कर्स की डेथ हो जाती है, स्किल्ड नहीं होते हैं। तो यहाँ पर यही किया गया जो सैनिटेशन वर्कर हैं वो स्किल्ड हो, रिमेंबर उनकी डेथ जो है उसको जीरो की जाए, तो इसके लिए ये स्कीम नमस्ते स्कीम जो है वो लॉन्च की गई है ministry of social justice and empowerment के थ्रू। तो ये थे क्वेश्चन जो एसएससी के शिफ्ट में पूछे गए। मैं आपको फिर से बता दूं कि अगर आपको पॉलिटी सेक्शन की बुक चाहिए तो बहुत अच्छी Handwritten Notes हमने लॉन्च किए हैं। यहाँ पे ग्राफिकल बुक लॉन्च की गई, इसमें पतली सी बुक है 110 पेजेस की, और इससे आपको पूरा पॉलिटी एक एक क्वेश्चन यहाँ से बन जाएगा, ठीक है। स्टेट सर्विसेज या किसी की यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहा हूँ, एसएससी की प्रिपरेशन कर रहा हूँ, तुरंत ऑर्डर कर सकते हैं आप, ठीक है। अगर आपको वीडियो लेक्चर कोर्स चाहिए तो Application डाउनलोड करो देवाशीष क्लासेस। ये नोट्स के लिए आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। प्लस अगर आपको और भी नोट्स चाहिए जैसे पॉलिटी के, अदर सब्जेक्ट्स के भी अवेलेबल हैं, तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। रिमेंबर नंबर नीचे मेंशन है। ओके, यूपीएससी की प्रिपरेशन करें, कंप्लीट कोर्स अवेलेबल है हमारे Application में। Application का नाम है देवाशीष क्लासेस, ऐप को जरूर डाउनलोड करें। कोई डाउट क्वेरी है कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें। इसकी पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी। और अगली शिफ्ट के लिए उसका भी आपको बता दूंगा कंक्लूजन किस तरह क्वेश्चन आ रहे हैं। तो बेस्ट ऑफ लक जो भी पेपर दे रहे हो, रिमेंबर। और यूपीएससी का भी मेंस का रिजल्ट आया, तो बेस्ट ऑफ लक। बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हमारे जो थे जिन्होंने मेंस क्वालिफाई कर लिया, तो अब इंटरव्यू के लिए आपके लिए बेस्ट ऑफ लक जो भी इस बार इंटरव्यू देने वाले हैं। कोई डाउट क्वेरी है कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताएं। कोई सजेशन देना चाहते हैं वो भी सजेस्ट कर सकते हो। वीडियो पसंद आया हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, क्योंकि हम बहुत कम टाइम पे विदाउट टाइम वेस्ट किए आपका 15 मिनट्स में आपको कंप्लीट एनालिसिस बता देते हैं जो आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत हेल्पफुल होते हैं। ओके, डाउट क्वेरी है कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें, प्लस वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.